हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी vocab सीख सकते हैं। हम इसमें नया करते क्या है, Mnemonics टेक्निक तो आपने हर जगह पढ़ा होगा, तो इसमें हम नया करते क्या है, तो इसमें हम पिक्चर टेक्निक और स्टोरी के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ vocab, ताकि आपको चीज़ें ज़्यादा समय तक याद रहे। जब आप exam में ऐसे क्वेश्चन देखो तो आपको अचानक से स्ट्राइक कर जाएगा कि मैंने इस स्टोरी के थ्रू या इस पिक्चर के थ्रू इसको रिमेंबर किया था, तो चीज़ें आपको ज़्यादा समय तक याद रहेगी और exam में आपके क्वेश्चन गलत होने के कम से कम चांसेज होंगे। ठीक है, और इसमें हम सिर्फ vocab ही डिस्कस नहीं करते, इसमें हम पूरी english ग्रामर्स भी करते हैं। ठीक है, बेहतरीन english grammar के रूल्स भी डिस्कस करते हैं, पी वाई क्यू क्वेश्चन भी करते हैं रिसेंट exam के। और हमारी जो क्लास होती है वो डेली होती है फाइव पी एम पे, मंडे टू फ्राइडे। अभी तक हमने इक्कीस एपिसोड ये, या आप बोल सकते हो इक्कीस क्लासेस कंडक्ट कर रखी है। आज हमारी ट्वेंटी सेकेंड क्लास है। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि हम क्लास के एंड में एक होमवर्क देते हैं जिसको आपको कमेंट में आंसर करने होते हैं। ठीक है, तो लास्ट क्लास के होमवर्क का आंसर किया विजय लक्ष्मी और मधुलिका पाटिल ने, दोनों ने सही सही आंसर किया है। और जो मैं क्वेश्चन देता हूँ उसको नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड कर लेता हूँ ताकि आपको मैं और भी अच्छे से समझा पाऊँ। ठीक है, तो चलिए अपने क्लास को स्टार्ट करता हूँ, जानते हैं कि आज का पहला वर्ड क्या है। तो आज का पहला vocab है बैसफुल। बैसफुल मतलब क्या होता है, संकोची। अब यूं बोल सकते हो शर्मीला बंदा, ठीक है, साई, रिजर्व, रिलक्टेंट, ये सब क्या है, इसको Synonyms है। अगर Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा बोल्ड, कॉन्फिडेंट। ठीक है, तो ज्यादातर आप ऐसा गर्ल को रिलेट कर लो कि वो लोग बैसफुल होते हैं, संकोची होते हैं, ठीक है, साई होते हैं। आप इस बेबी को देखो, अब ये पिक्चर याद रखोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि बैसफुल मतलब क्या होता है। ठीक है, चलिए, ये बहुत इजी वर्ड है तो इसके Mnemonics की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको पिक्चर से चीजें क्लियर रहेंगी। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बेकॉन। बेकॉन मतलब क्या है, इशारे से बुलाना, ठीक है, जैसे कि आप अपने दोस्त को कहीं भीड़ में देखते हो, बड़ी दूर हो, आपकी आवाज़ नहीं पहुंच पा रहे तो आप इशारे से बोलते हो ना कि हाय मैं यहाँ हूँ। ठीक है, कोई नया बंदा दिखता है आप उसको हाय हेलो करते हो तो इशारे में करते हो। ठीक है, और जो नहीं बोल पाता वो भी इशारे में बात करता है। ठीक है, तो आप इस फिगर से देख सकते हो इशारे में बात कर रहा है, या फिर आप गाड़ी, आपके पास कार हो या फिर कोई भी कार या बस हो तो आप उसको बैक करवाते हो तो इशारे में ही बताते हो, आप चिल्लाते नहीं हो कि पीछे आने दो, आप फिर उसको इशारा दिखाते हो, ठीक है, ड्राइवर को। तो ऐसा आप याद रख सकते हो। इसका Synonyms की बात कर ले तो जाएगा कॉल, गेस्चर, सिग्नल, वेव। ठीक है, वेव ऐसे हिलाते हो ना, तो वेव उसी को बोलते हैं। ठीक है, तो ये इसके Synonyms हो जाएंगे। आपको चीजें ये चीज याद रहेंगी। एक बार आप फिगर देखो, ठीक है, इसको रिलेट करो डे टू डे लाइफ में, तो आपको चीजें ज्यादा समय तक याद रहेगी। बैक ऑन कैसे करते हैं कि बैक करो बैक करो, गाड़ी बोलते हैं ना, तो ऐसे बैक से याद रखो, बैक करो बैक करो, ऐसे करके इशारा करते हो ना, तो इशारे में ही बुलाते हो, वही चीजें आप याद रखना। चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट है बिगाइल। बिगाइल मतलब क्या होता है, मोहना या ठगना।
ठीक है। डिसीव, मेस्मेराइज, हिप्नोटाइज, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। और Antonyms की बात कर ले तो रिपेल होगा, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो कि आजकल स्कैमर्स क्या करते हैं, आपको लुभावने विज्ञापन देते हैं, ठीक है। आपको कहेंगे कि आप इस लिंक पे क्लिक करो तो आपको 2 लाख रुपए मिलेंगे, तो आप क्या होते हो, ठग जाते हो, ठीक है, उनके जाल में फंस जाते हो, आपके साथ धोखा हो जाता है। जब लिंक पे क्लिक करते हो आपकी सारी डेटा चली जाती है, आपके पैसे भी चले जाते हैं, ठीक है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये इसको लालच दे रहा है पैसों का कि तुम इस प्लैंक पे चल के आ जाओ। जब बेचारा प्लैंक पे पैर रखेगा तो प्लैंक टूट जाएगा, तो वो नीचे गिर जाएगा, तो उसका ही नुकसान होगा, ठीक है। तो आप इस फिगर को देखो, आपको याद रहेगा, ठीक है, बिगाइल आपको याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बिहेवियर। आप लोग को पता होगा बिहेवियर मतलब क्या होता है, व्यवहार, कंडक्ट, इटिक्वेट, ये सब इसके क्या है, सिनोनिम्स है। Antonyms की बात कर ले तो मिसबिहेवियर, ठीक है, दुर्व्यवहार होता है। तो ये वर्ड आपने बचपन से सुनते आ रहे होंगे तो आपको चीजें याद होंगी, तो इसके लिए मुझे नहीं लगता आपको Mnemonics की जरूरत है, ये चीजें आपको आसानी से याद है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बी होब, ठीक है। बी होब मतलब होता है योग्य होना, necessary, be required, be expected, ठीक है। जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था वैसा ही योग्य हो। जब आप कहीं स्किल्स आपके अच्छे होंगे तो आप कोई भी काम के लिए योग्य होगे। जब आप जॉब के लिए अप्लाई करते हो तो क्या होता है कि आप देखते हो कि आपकी योग्यता क्या है, आप अगर योग्य होगे तभी अप्लाई करते हो, ठीक है। Antonyms होगा फॉल शॉर्ट ऑफ, मतलब क्या होगा, अयोग्य होना, ठीक है। अगर अच्छे हो गए, योग्य हो गए तो क्या करोगे, बिहेव करोगे अच्छे से, ठीक है। आपको बिहेव अच्छे से करोगे तो बिहेव, ऐसे आप याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको जैसा पता वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन होता है, तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आज का जो वर्ड है वो है एसेटिक, और यही मैंने दिया था लास्ट क्लास में होमवर्क, ठीक है। One who denies oneself ordinarily bodily pleasure, ठीक है। ऐसा व्यक्ति तपस्वी बोलते हैं जो कि अपने आप को, अपने बॉडी के प्लेजर को त्याग देता है, उसको कोई भी कष्ट हो या कोई भी मौसम चेंज हो उससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। तपस्वी लोग को आप देखते होंगे कि ठंडा हो गर्मी हो वो तपस्या करते रहते हैं, उनको बाहर की दुनिया से क्या है नहीं है सारी चीजों से कटे रहते हैं, उन्हें कोई मतलब नहीं होता, उन्हें कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता। तो ऐसे ही लोगों को बोलते हैं एसेटिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एस्क्राइब। एस्क्राइब मतलब होता है श्रेय देना, ठीक है। Regard something as being due to cause, ठीक है, किसी को श्रेय देते हैं, ठीक है, एस्क्राइब, ठीक है। एस आप किसी को डिस्क्राइब कर रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो आप, उसका श्रेय दे रहे हो उसको अच्छे कामों के लिए, उसको क्या कर रहे हो, डिस्क्राइब कर रहे हो, ठीक है। तो एस्क्राइब अच्छे कामों के लिए डिस्क्राइब कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे आप चीजों को तोड़ के याद कर सकते हो, मतलब श्रेय दे रहे हो। Regard something as being due to a cause, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है आस्केंस। आस्केंस मतलब क्या होता है? संदेह करना, ठीक है। एंस मतलब क्या होता है? दाग धब्बे होना। अगर आपके शर्ट पे दाग धब्बे मिले तो आपकी पत्नी क्या करेगी? आपसे पूछेगी, और क्या पूछेगी? संदेह ही करेगी, ठीक है। कैसे हुआ, कहाँ हुआ, तो संदेह करना। तो आस्केंस से आप ऐसे याद रखना कि अगर आप पे दाग धब्बे लगे तो आपसे पूछा जाएगा, आस्क एंस, संदेह किया जाएगा, आप पे शक किया जाएगा, ठीक है। अब इस बच्चे को देख लो, शक की निगाहों से देख रहा है इस लड़की को, ठीक है। Nations that do not trust each other look upon each other, ठीक है, मतलब संदेह करना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। आप फिगर याद रखना, आस्क एंस, एंस से मतलब याद रखना जब आपके दाग धब्बे हो जाते हैं फेस पे तो आप उसको चीज याद कर लो कि किसी भी आपके शर्ट पे दाग लग गए किसी भी चीज की, तो आपकी पत्नी क्या करेगी? आप पे संदेह करेगी, आपसे पूछेगी भी और संदेह भी करेगी, तो आस्क एंस। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एसेंट, ठीक है। एसेंट मतलब होता है स्वीकृत। ये हमने सिनोनिम्स Antonyms से कर रखा है चीजें, तो आपको ये चीज याद होनी चाहिए क्योंकि अभी तक हमारी बहुत क्लास हो गई है, बहुत बार इसको डिस्कस कर रखा है पीवाईक्यू में भी। तो एसेंट मतलब होता है स्वीकृत करना, to agree to a request, an idea और सजेशन, ठीक है। सिनोनिम्स है इसके एक्सेप्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एजर्टिव, ये भी मैंने डिस्कस किया था, ठीक है, सीनो एंटो में सारे डिस्कस कर रखे हैं ये वर्ड vocab में। तो एजर्टिव मतलब होता है दबंग, हठ धर्मी, ठीक है, ऐसा पर्सन जो आप पे दबाव डाले, ठीक है। The quality of being politely firm and demanding, ठीक है, प्यार से ही आप पे जो दबाव डालते हैं उसी को बोलते हैं एजर्टिव। अगर आपको अपनी सैलरी इंक्रीज करवानी है, आप कंपनी में हो तो क्या करते हो, आप एचआर पे दबाव डालते हो, उसी को बोलते हैं एजर्टिव, ठीक है। सिनोनिम्स है स्ट्रॉन्ग विल, कॉन्फिडेंट। जब आपका विल बहुत, पावर बहुत मजबूत होगा, आप कॉन्फिडेंट होगे, तभी किसी पे आप दबाव डाल सकते हो, नहीं तो ऐसा आप दबाव नहीं डाल पाओगे, सामने वाला भी आप पे हावी हो सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है ईडियम एंड फ्रेजेज के सेशन आते हैं, तो आज का जो पहला ईडियम एंड फ्रेज है वो है एडम्स एल, ठीक है। एडम्स एल्स मतलब क्या होता है? वाटर, पानी, ठीक है। एडम्स एल्स मतलब पानी। आपने ये ईडियम पढ़ा होगा बहुत जगह और ये ssc में बहुत बार आ चुका है, ये भाई कॉमन है, ssc के लिए कॉमन ईडियम्स है, ठीक है। तो आप याद रखना एडम्स एल मतलब होता है पानी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है एड इंसल्ट टू इंजरी, ठीक है, जले पर नमक छिड़कना। अगर आपके साथ इंजरी हो गया, अब उस पर भी कोई आपका इंसल्ट कर रहा है, मतलब क्या है, आपके जले पे नमक छिड़क रहा है, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे बेचारे का पैर टूट गया है और ये बंदा कह रहा है कि तुम्हारे से स्मेल आ रही है, बदबू आ रही है, तुम्हारे से अच्छी बदबू नहीं आ रही है, बेकार बदबू आ रही है, ठीक है। तो उसकी हेल्प करने के बजाय उसको और भी ताना दे रहा है, ठीक है, जले पे उसके नमक छिड़क रहा है। The further a loss with mockery to worsen and unfavourable situation, make a bad situation even worse, ठीक है, बुरे स्थिति को और भी बुरा बना देना, यानी कि जले पे नमक छिड़कना, ठीक है।
चलिए, जैसे कि आपकी शादी हो जाए उसके बाद आपके दोस्त बोले कि अब तो बहुत खुश हो गए तुम, तो ये सब क्या है, ऐड इंसल्ट टू इंजरी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करता हूँ। Next, after one's own heart, इस ईडियम का मतलब होता है मन की बात। अगर आप अपने दिल की सुनोगे, ठीक है, अपने दिल के साथ जा रहे हो, मतलब आप अपने मन की बात सुन रहे हो, ठीक है। शेयरिंग और हैविंग वंस टेस्ट और व्यू, ठीक है, अपने मन की बात सुनोगे। तो बहुत सारा आप यहाँ पे देख पा रहे हो ईडियम, तो मैं इसको भी डिस्कस करूंगा। हार्ट से रिलेटेड कुछ ईडियम्स है जिसको मैं चाहता हूँ कि डिस्कस यहीं के यहीं कर लूँ ताकि आपको बहुत बेनिफिशियल हो, आगे का टाइम बचे, ठीक है। After one's own heart similar in pleasing way होता है, ठीक है। अगर आप अपने हार्ट के पीछे हो, ठीक है, तो मतलब कि आप जैसे हो वैसे ही पर्सन को चाहते हो कि पर्सन आपको ट्रीट करे, ठीक है। बेयर वंस हार्ट साउल, ठीक है, मतलब क्या है, to confess one's deepest secret, अपना जो सीक्रेट है, जो आप सीक्रेट दबा के रखे हो उसको शेयर करना, ठीक है, कहीं पे किसी के साथ करना, तो बेयर वंस हार्ट, ठीक है। चेंज ऑफ हार्ट मतलब क्या होता है, चेंज इन वंस ओपिनियन और आउटलुक। अगर आपके ओपिनियन में चेंज आ जाए तो आप क्या बोलते हो, चेंज ऑफ हार्ट, ठीक है। उसका दिल बदल गया मतलब उसके ओपिनियन बदल गए, ठीक है। Eat your heart out, go ahead be jealous, अगर आप अपना दिल खा रहे हो मतलब क्या है कि आपको जेलियसी फील हो रही है, ठीक है। In a heart beat, heart beat मतलब क्या होगा, इमीडिएटली। आपका हार्ट बीट कैसे करता है, एकदम तेजी तेजी करता है, ठीक है। तो इन हार्ट बीट मतलब अपने हार्ट के बीट के समय में मतलब बहुत ही तेजी से इमीडिएटली होगा इसका मतलब, ठीक है। टच वंस हार्ट, अगर कोई आपका हार्ट छू ले मतलब affection, affect someone emotionally be touching, ठीक है। किसी को आप इमोशनली अफेक्ट कर दो, छू लो उसके दिल को, ठीक है, मतलब क्या है कि आपकी बातें उसे बहुत अच्छी लगने लगेगी, ठीक है। From the bottom of one's heart, sincerely and with deep feeling, अगर आपके अंदर डीप फीलिंग आएगी, ठीक है, तो आप क्या कहते हैं, from bottom of one's heart. Follow your heart, अगर आप अपने दिल का पीछा करोगे, ठीक है, तो क्या करोगे, रिलाई ऑन वंस डीपर, अपने आप पे ही फोकस करोगे आप, ठीक है। Feeling and instinct when making a decision, जब कोई डिसीजन मेक कर। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट है एड एंड अबेट, ठीक है। एड एंड अबेट मतलब होता है अपराध के लिए उकसाना या मदद करना, to help someone to commit a crime, ठीक है। और ये मैंने आपको सबसे पहले ही पढ़ाया था, फर्स्ट डे ही आपको ये सिनोनिम्स मैं पढ़ाया था vocab वाले में, ठीक है। तो मुझे जरूरत नहीं लग रही है कि आपको यहाँ पे फिर से मैं बताऊं अबेट मतलब क्या होता है और एड मतलब क्या होता है। मतलब ऐसा बंदा जो आपको अपराध करने के लिए उकसाए, ठीक है, आपका सहयोगी हो, मदद करे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अलार्मस एंड एक्सकर्सन, मतलब क्या होता है, भ्रमित गतिविधि। ऐसा कार्य जो आपको भ्रम में डाले, कंफ्यूज एक्टिविटी एंड अप्रोच, ठीक है, आपको भ्रम में डालेगा। आप इस पिक्चर को देख पा रहे होगे, कोई मैजिशियंस होता है तो क्या करता है, आपको भ्रम में डालता है। वैसा होता नहीं जैसे चीजें आपको दिखाता है कि उसने गले काट दिए, गला अलग है, धर अलग है, फिर भी बोल रहा है, तो वो आपको क्या करता है, इल्यूजन में डालता है एक, ठीक है, भ्रम में डालता है। तो वही है अलार्मस एंड एक्सकर्सन, मतलब होता है भ्रमित गतिविधि, ठीक है, जो ऐसा एक्टिविटी जो आपको भ्रम में डाले, कंफ्यूज कर दे। चलिए नेक्स्ट बात करें, जैसा कि आपको पता है कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम ओपन करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप रेगुलर हो गए तो आपको पता होगा, अगर आप न्यू हैं तो मैं बता दूं कि जब पेंडोरा बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से निकलते हैं 100 गोल्डन रूल्स english grammar के, जिसके हेल्प से हम एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन करते हैं। तो एक साथ हम 100 रूल्स डिस्कस नहीं कर सकते, तो हम डेली अपने क्लास में एक एक रूल को शामिल करते हैं। तो अभी तक हम 21 रूल डिस्कस कर चुके हैं, अभी हम वर्ब का रूल डिस्कस कर रहे हैं, तो आज हमारा ट्वेंटी सेकेंड रूल है। तो रूल क्या कह रहा है, a single verb should be made to serve two subject only when the form of verb is same for both the subject. अगर एक सिंगल वर्ब दो सब्जेक्ट के लिए कब आ सकता है, जब दोनों में वर्ब फॉर्म सेम हो। अगर वर्ब फॉर्म अलग-अलग लग रहे होंगे दोनों में तो हमें अलग-अलग वर्ब का यूज करना होगा, लेकिन वर्ब फॉर्म सेम लग रहे होंगे तो हम वहाँ पे सेम वर्ब फॉर्म, एक ही वर्ब फॉर्म का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे I am 17 year old and my sister is 14, ये इनकरेक्ट हो गया क्योंकि देखो आई के लिए एम लगता है, लेकिन अगर बात कर ले माई सिस्टर, सिस्टर के लिए तो इज आना चाहिए ना, तो दोनों के लिए सेम नहीं लग सकते क्योंकि दोनों का जो वर्ब है अलग-अलग लगता है। अगर वहीं पे ये आई नहीं होता, यहाँ पे सी होता या ही होता, तो इज एक जगह लगता और काम चल जाता दोनों के लिए, सेंटेंस के लिए, ठीक है। तो इसका करेक्ट क्या होगा, I am 17 years old and my sister is 14 year. तो आपको इस चीज का ध्यान रखना होगा क्योंकि आपको क्वेश्चन में दे सकता है जब एरर detection वाले में हो या सेंटेंस इंप्रूवमेंट पे कि एक जगह दिया होगा एम और अगले जगह लग रहा होगा इज, और आप ध्यान नहीं दोगे, सिंगल वर्ब फॉर्म पे चले जाओगे तो आपकी चीजें गलत हो जाएगी। तो आपको ये चीज याद रखना है, ठीक है। इस पे बहुत बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो चलिए आगे बात करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन vocab के डिस्कस करते हैं, ठीक है। आपको क्वेश्चन आंसर करने के लिए 10 सेकेंड मिलते हैं और हम सेवेंथ दिसंबर के शिफ्ट 1 की बात कर चुके हैं, तो आज हम बात करेंगे सेवेंथ दिसंबर शिफ्ट 2 की, ठीक है। तो आपको अंडरलाइन ईडियम का मतलब बताना है, ठीक है। Let the cat out of the box, चार ऑप्शन है, secretly confide, open confess, to allow a secret to be known usually without intending to creating a false story, ठीक है। चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो चुका है और आई होप आप लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा क्योंकि ये पीवाई के क्वेश्चन है, तो मुझे लगता है कि आप लोग अभी तक इन सारे क्वेश्चन को डील आउट कर चुके होंगे, इन्हें सॉल्व कर चुके होंगे, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3। जब आप कैट को बैग से बाहर निकालोगे तो क्या कर रहे हो आप, अपने सीक्रेट को सबके सामने जाहिर कर रहे हो, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताना है, उसका मतलब बताना है, दस सेकेंड है। Formal forgiveness of person sin, ठीक है, ये भी बहुत बार आ चुका है ssc में और मैं आपको ये चीज पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। चार ऑप्शन है, फटाफट आंसर करिएगा। तो चलिए आपका टाइम अप हो चुका है और मैं बता दूं कि इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एब्सोल्यूशन, ठीक है। और एब्लूशन आपको मैंने बताया था, क्या बताया था, the act of washing oneself, ठीक है। ये भी मैंने फर्स्ट सेकेंड, फर्स्ट या सेकेंड क्लास में आपको ये चीज़ बताई है वन वर्ड में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है कंसेंट का, बहुत ही इजी वर्ड है, चार ऑप्शन है, बिकरिंग, एक्सपल्सन, इंट्रीडिक्शन और डायरेक्टिव। कंसेंट बहुत बार प्रीवियस ईयर में पूछा गया और मैंने भी डिस्कस किया, दो से तीन बार मैंने इसको डिस्कस कर दिया, तो आपको एंटोनिम्स बताने में कोई दिक्कत नहीं होगी, होगी। टाइम भी अप हो गया। तो इसका जो सही आंसर होगा एंटोनिम्स होगा इंटरडिक्शन, ठीक है। कॉन्सेंट मतलब क्या होता है, सहमति, एग्रीमेंट और परमिशन, ठीक है। और बात कर ले बिकरिंग, बिकरिंग मतलब क्या होता है, बेकार की बात पर झगड़ा करना, ठीक है। बिकरिंग मतलब होता है बेकार की बात पे झगड़ा करना, ठीक है। इसको आप बोल सकते हो रैंगल, इसके सिनोनिम्स है। और क्या हो सकते हैं, डिस्प्यूट, ठीक है। और एक सिनोनिम्स क्या था, स्पार, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स है। एक्सपल्सन मतलब आपको पता ही, निष्कासन करना, ठीक है। निष्कासन मतलब क्या होता है, रिमूव करना, ठीक है। रिमूवल, इविक्शन, ये सब आप बोल सकते हो। इंटरडिक्शन मतलब क्या होता है, इंटरडिक्शन मतलब होता है रोक, क्या होता है, रोक, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो स्टॉप, डिसएग्रीमेंट भी बोल सकते हो, ठीक है। कॉन्सेंट था तो आप इसको और क्या बोल सकते हो, आप इसको बोल सकते हो इविक्शन भी बोल सकते हो। तो ये सब इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। सॉरी, इविक्शन नहीं बोल सकते, ये तो रिमूवल का हो गया, तो इविक्शन नहीं होगा, स्टॉप होगा और क्या होगा, बैन होगा, ठीक है। चलिए, और डायरेक्टिव की बात कर ले तो डायरेक्टिव मतलब होता है आदेश, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है, ठीक है। आपको दस सेकंड मिलेंगे। ईडियम है take something at the face value, ठीक है। आप दस सेकंड से ज़्यादा ले लो, इसके बहुत लंबे लंबे ऑप्शंस है, तो आप इसे देखो और बताओ आंसर कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चार ऑप्शन है, ऑप्शन फर्स्ट है या सेकेंड है या थर्ड है या फोर्थ है।
आई होप अभी तक आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। Accept something as it looks without thinking about whether it might in fact not be quite what it appears, ठीक है। Take something at face value, ठीक है। किसी को फेस वैल्यू पे लेते हो, मतलब फेस देख के आप किसी की वैल्यू कर रहे हो, तो आपको फर्क नहीं पड़ता है कि वो क्या सोच है उसकी, कैसा दिखता है, क्या है नहीं, आप इसके अपीयरेंस पे नहीं जाते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है अनडिजायरेबल का। चार ऑप्शन है, मीक, अनएडवाइसेबल, फुलिश, एडवाइसेबल, ठीक है। तो आप बड़े आसानी से इसको कर सकते हो, बहुत ही इजी वर्ड है, ठीक है। दस सेकेंड बहुत ज़्यादा था आपके लिए इस क्वेश्चन के लिए। तो आई होप आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, अनडिजायरेबल का क्या हो जाएगा, एडवाइसेबल। अनडिजायरेबल मतलब क्या होता है, अवांछनीय, बोल सकते हो अनवेलकम, ठीक है, अनवेलकम, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, अनवेलकम बोल सकते हो आप, या अनहोप्ड, ठीक है, जिसको होप नहीं किया गया था, ये सब इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। अनवांटेड, मीक मतलब क्या होता है, नर्म, ठीक है। अगर मीक की बात करें तो होता है नर्म। आप इसको क्या बोल सकते हो, हम्बल, हम्बल बोल सकते हो, क्वाय बोल सकते हो, सबमिसिव बोल सकते हो। अनएडवाइसेबल मतलब क्या होता है, अनु अनुचित, ठीक है। अनडिजायरेबल का ही सिनोनिम्स है, ठीक है, इसके ही सिनोनिम्स है। फुलिश मतलब आपको पता है मूर्ख, सिली, ठीक है, स्टूपिड, एब्सर्ड, ये सब आप बोल सकते हो। एडवाइसेबल मतलब क्या होता है, उचित। अनडिजायरेबल मतलब होता है अनुचित, तो इसका होता है उचित। क्या हो सकता है इसके सिनोनिम्स, प्रॉपर, ठीक है, प्रॉपर होगा, रीजनेबल होगा, रीजनेबल, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है एडवाइसेबल के। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है कि एंटोनिम्स बताना है नॉन चैलेंज का, ठीक है। चार ऑप्शन है, अनकंसर्ड, बॉस्ट्रस, कंसिडरेट, रेट्रोस्पेक्टिव, ठीक है। तो आप इसको एलिमिनेट करके भी कर सकते हो अगर आपको इसका मतलब नहीं पता हुआ तो, ठीक है, कुछ चीजें आपका एलिमिनेट हो जाएगा। आई होप आप लोगों ने अभी तक सही आंसर कर दिया होगा। तो नॉन चैलेंज का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा कंसिडरेट, ठीक है। पहले समझ लेते हैं कि नॉन चैलेंज मतलब होता क्या है। नॉन चैलेंज बोलते हैं किसको, तो बेपरवाह जो, ठीक है। तो ये सब इसके सिनोनिम्स है। अनकंसर्न्ड, ठीक है, अनकंसर्न्ड जो है इसके ही सिनोनिम्स है, नॉन चैलेंज के ही सिनोनिम्स है। बेपरवाह है, रिगार्डलेस है, ठीक है, अनकंसर्न्ड है। बॉइस्ट्रस मतलब होता है कला, ठीक है, प्रबल भी बोल सकते हो, कला भी बोल सकते हो, इसको बोल सकते हो स्ट्रॉन्ग, ठीक है, स्ट्रॉन्ग हो गया, ड्रास्टिक हो गया, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। कंसीडरेट मतलब क्या होता है, विचारशील, ठीक है, अब बोल सकते हो थॉटफुल, थॉटफुल इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, और क्या हो जाएगा, रेशनल हो जाएगा इसके सिनोनिम्स, ठीक है। रेट्रोस्पेक्टिव आपको पता ही है, पूर्व प्रवासी, मतलब जो कि अपने बीते समय में खोया रहता है। आपको मैंने वन वर्ड में ये चीज डिस्कस कर रखी है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है Antonyms आपको बताना है पेसिफाई का, ठीक है। आज का मुझे लग रहा है सबसे इजी वर्ड है, दो से तीन सेकंड काफी था आपको आंसर करने के लिए। एसवेज, प्लेकेट, एग्रावेट, क्वेल, ठीक है, ये चार ऑप्शन है। आप चाहो तो इसको एलिमिनेशन से भी कर सकते थे, ठीक है। आपका टाइम अप हो चुका है, तो आप पेसिफाई का ही, पेसिफाई मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को शांत करना, ठीक है। काम बोल सकते हो, ठीक है, काम बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, प्लेकेट भी बोल सकते हो, ठीक है। प्लेकेट, एसवेज, प्लेकेट, क्वेल क्या है, ये सब इसके क्या है, सिनोनिम्स है, ठीक है। तो Antonyms पूछा तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एग्रावेट। एग्रावेट मतलब क्या होता है, भड़काना, बढ़ा चढ़ा के कहना, भड़काना, ये सब होगा, ठीक है। प्रोवोक बोल सकते हैं इसको, और क्या बोल सकते हैं, और फोमेंट बोल सकते हैं, ये सब इसके क्या है, सिनोनिम्स है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आपको होमवर्क मिला है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है इसका, one who tells future from the stars, बहुत ही इजी है। आपको कब से कब तक बताना है, तो पाँच तीस तक हमारी क्लास अगर ओवर होती है तो आपको पाँच तीस से लेके ten P M same day बताना है, ठीक है, ताकि मैं आपका क्वेश्चन जो है, आपके आंसर जो भी आप भी दोगे कमेंट में उसको इंक्लूड कर पाऊँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें जिन्हें vocab पढ़ना है एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है, और कम समय में पढ़ना है। vocab के साथ साथ english grammar के इंपॉर्टेंट रूल भी डिस्कस करने हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी डिस्कस करने हैं, तो उनके लिए बेस्ट क्लास है, ठीक है। और ये क्लास हार्डली पच्चीस से तीस मिनट की होती है। अगर आप समय देख पा रहे हो तो आपके घड़ी में अभी चौबीस मिनट अप्रॉक्स हुए होंगे और हमने अपने क्लास को एंड कर दिया, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ नए साथ, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।